नमस्कार मैं हूँ नमरात्रिय श्वर्या ग्रेंड इसीन न्यूस के सापताहिक राशिफल की कारिक्रम क्या कहते हैं सितारे में आपका स्वागत है दशको राशिफल हमें अपने भविश्य के बारे में नाकेबल जानकारी प्रदान करता है अपितो ग्रह नचत्रों की दशा, दिशा इवं चाल को जानकर उनके अनुसार उपाये कर वैक्ति अपने दिन्चरिया तथा जीवन को सरल इवं सुगम बना सकता है और तो और केवल कुछ आसान से उपाये कर हम अपने भविश्य में बड़े बदलाओ भीला सकते हैं अथा आप अपना सापता ही की राशी फल एवं हर राशी के अंत में राशी अनुसार सप्ता को शुब बनाने की उपाय जानने के लिए हमारी इस कारिक्रम में अंत तक बने रहे चलिए दर्शको अब आगे बढ़ते हैं राशी फल की और दर्शको ध्यान रखे इस हफते का यह राशी फल 11 सितंबर से 17 सितंबर तक के लिए है तो चलिए शुरुवात करते हैं मेश राशी से बेश राशी आपके लिए यह सप्ता नई चुनावतियां नई उम्मीदे ला रहा है तनाव नाले आपकी ही राशी में अभी भी राहो की इस्तिती बनी हुई है जिसके चलते यह सप्ता अभी थोड़ा सतर्ता भरा रहने वाला है बनते हुए काम में बाधा उत्पन हो सकती ह और पारिवारिक परिशानिया भी भड़ सकती है परंतु करियर के लिए यह सप्ता उत्तम है चाहे आप नौकरी में हो या बिजनेस में लाब होने के चांस ज्यादा है आर्थिक संकट टल जाएंगे संपत्ती से जुड़े काम पूरे हो जाएंगे स्वास्त सामानी रहेग आप इस सप्ता को शुब बनाने के लिए सप्ता की शुरुवात 11 बार गायत्री मंत्र का जाप करके करें आगे बढ़ते हैं व्रिशब राशी की ओर व्रिशब राशी यह सप्ता आपके लिए नई नई योजनाय बनाने वाले वह उन्हें क्रियानवित करने की रूप करने की लिहास से शुब कहा जा सकता है सप्ता के आरंभ में चंद्रमा व्रिश राशी में विराजमान रहेंगे तो राशी स्वामी भी राशी परिवर्तन करने को अग्रसर होंगे यदि पिछले कुछ समय से नए घर या फिर घर में साज सज्जाव सुविधाओं को करने के लिए सप्ता की शुरुआत सूर्य देवता को जलड़ डाल कर करें अब बारी आती है मिठुन राशी वालों की मि राशी इस सप्ता भागी इस्थानपर राशी होने वाला है पुल मिलाकर यह सप्ता आपके लिए काफी अच्छा रहेगा विशेशकर शिक्षा छेत्र से जुड़े जातकों के लिए बहुत ही लाबधाई है परंतु संबंद में बहस से बचे आपके लिए शुब अंक आठ और शुब रंग हरा रहेगा मिथुन राशी के जातक इस सप्ता को शुब बनाने के लिए आप सप्ता की शुरुआत धार में के स्थल पर जाकर करें आगे बढ़ते हैं करकराशी यह सप्ता आपके लिए मिला-जुला रहने वाला है आपकी आर्थिक इस्तिती भी थोड़ी बिगर सकती है अचानक ही कुछ खर्ची फिजूल के हो सकते हैं इस बार जितना हो सकी परिवार में शांती बनाई रखे इस सब्ता आपकी प्रती माता का वहवार आपको बहुत परिशान कर सकता है आपका मानसिक और शा सब्ता को शुब बनाने के लिए आप सब्ता की शुरुवात किसी जरूरत मन को भोजन खिला करें अब बारी आती है सिहराशी की सिहराशी आप इस सब्ता हर मौके से धन कमाने की और अपने प्रयास करते रहें आपको यदि घर के किसी सदस की सेहत से जुड़ी कोई समस्या परिशान कर रही थी तो इस सब्ता उनके उपचार में ही सही बदलाव स्वास्त में अनिकूलता लाने में मददगार सिद्ध होगा इस समय अपने एगागता को बनाए रखे साथ ही आपकी भलाई है कि अचानक कोई बीमारी इस बार आपको यदि दुखी करे तो आप दु शुब अंक नौ और शुब रंग गुलाबी रहेगा आप इस सब्ता के शुरुवात चंद्र देवता को दूद मिश्टेट जल अर्पित करके करें आगे बढ़ते हैं कन्या राशी खियार कन्या राशी इस सब्ता के शुरुवात थोड़ी परिशानियों से भरी हो सकती है परंतु सब्ता के मध्ध के बाद आप कारेचेतर के हर काम को पूरा जल्दी ही करने की कोशिश करेंगे और लाब भी होगा इस सब्ता आपकी कई स्वास्त समस्याय दूर हो जाएगी अपने परिवार या दोस्तों के साथ किसी पिकनिक पर जाने के लिए ये सब्ता बहतरी रहेगा आप इस सब्ता को शुब बनाने के लिए सब्ता की शुरुवात किसी जरूरत मन को भोजन खिला करें आईए अग बात करते हैं तुला राशी की तुला राशी आपकी राशी के छात्रों को इस सब्ता अपने शिक्षकों और अभिभावकों का पूरा सहयोग ऐसे में आपको भी यह सुझाओ दिया जाता है कि अपने हर संकोच को दूर करते हुए अपने शिक्चकों की मदद लेते रहें इस सप्ता आपको आर्थिक हानी होने की संभाव ना हो सकती है क्योंकि योग बन रहे है कि ऐसा ही कुछ इस समय आपके साथ हो सकता है कि आपकी आर्थिक इस्तिती बिगड़ जाए परिवार के साथ समय जरूर बिताएं आपके लिए शुब अंग पांच और शुब रंग पीला रहेगा जातक इस सप्ता को शुब बनाने के लिए सप्ता की शुरुवात चंद्रमा को दूद मिश्चित जल अरपित करके करे अब बारी आती है व्रिश्चिक राशी की कड़ी मेहनत और पढ़ाई पर एकागरिता से आपको अच्छे परिनाम मिलेंगे यह सप्ता आर्थिक तोर पर आपकी इस्तिती मजबूत और आपकी उम्मी से बहतर रहेगा यात्र के दौरान आपको विशेश सावधानी बरितने की जरूरत है आप में से कुछ लोग सफलता पूर्वक एक बड़ा अनुबंद समाप्त कर सकते हैं जिससे परियाप्त लाब भी होगा जैसे जैसे आप नए संबंद तलाशेंगे रोमास हवा में रहेगा नियामित अच्छे स्वास्त को बनाई रखने के लिए उचित वयाम करे और आहार ले दामपत्ति जीवन में खुशाली आएगी आपके लिए शुबंग चार और शुबरंग कत्था ही रहेगा जाते के सप्ता को शुब बनाने के लिए सप्ता की शुरुवात सूर्य देवता को जल अरपित करके करे अब बात करते हैं धनूराशी की धनूराशी आपका यह सप्ता मिला जुला फल देने वाला होगा अपनी सेहत को इस बार सही करने की कोशिश करे अपने उपर ध्यान देते हुए आपको इस बार धन में व्रिद्धी भी हो सकती है कही फसा हुआ पैसा आपको लाब देगा इसलिए हर प्रकार की लेन दिन से जुड़े मामलों में जितना संबह हो खुद को सतर करके क्योंकि ऐसा करके ही आप कई विपरित पैस्तितियों को अपने पक्ष में कर सकते हैं दोस्तों के साथ घूमने के लिए समय जरूर निकाले आपके लिए शुब अंक दो और शुब रंग आसमानी रहेगा जाता के अब बारी आती है मकर राशी की मकर राशी इस सब्ता आर्थिक तंगी से आपको अचानक धन लाब मिल सकता है अपने परिवार या दोस्तों के साथ किसी पिकनिक पर जाने के लिए ये सब्ता बहतरीन है इस सब्ता आपका मन आफिस की काम में नहीं लगेगा चंद्र राश इसलिए अपने मन को केंद्रित रखने के लिए आप योग और ध्यान का सहारा ले सकते हैं आपके लिए शुब अंक्छे और शुब रंग सफेद रहेगा आप इस सब्ता को बहतर बनाने के लिए सब्ता की शुरुवात दहीं शक्कर खाकर करें अब बारी आती है कुम्भर आपका यह सब्ता मिला जुला परिनाम देने वाला होगा किसी अच्छी जगह की यात्रा कर सकते हैं क्योंकि संभावना है कि आपको घूमने जाने का अवसर मिलेगा आपको सरकार से भी कुछ मुनाफ़ा हो सकता है परिवार जन के साथ बहस बाजी से बच सकते हैं दोस्तो राशी मीन की मीन राशी यह सब्ता आपके लिए हर तरह से अच्छा रहेगा विवाहितों के जीवन में खुशिया आएंगी जीवन साथी और आपके बीच की समझ बजबूत होने से यह रिष्टा खूब सूर्ती से आगे बढ़ते चले जाएगा प्रेम जीवन बिता रहे लोगों को अपने रिष्टे में कुछ निराशा महसूस हो सकती है क्योंकि आपको अपने प्रिय से उतना सपोर्ट नहीं मिलेगा जितना आप उनसे उम्मीद कर रहे थे अभी आपको प्रचूर मात्रा में धन लाब भी हो सकता है अचानक से भी कुछ धन लाब के योग बनते नजर आ रहे हैं आप अपनी बुद्धी का इस्तमाल कर किसी कलात्मक कारे से भी धन अरजित कर सकते हैं विद्वानों का सहयोग मिलते रहेगा आपके लिए शुब अ उस पर हर हफ्ते बने रहे अब तक के लिए इतना ही आप सभी दर्शकू का धन्यवाद